नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? रिसेंटली एक न्यूज़ निकल के आ रही है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक एडवाइजरी कमेटी को सेटअप किया है जो कि इवेलुएट करेगा कुछ एप्लीकेशंस को। किन एप्लीकेशंस को? तो कुछ फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशंस ने यूनिवर्सल बैंक बनाने के लिए अपने आप को या अपने आप को स्मॉल फाइनेंस बैंक बनाने के लिए अप्लाई किया है। तो क्या ये यूनिवर्सल बैंक बनने के लिए या स्मॉल फाइनेंस बैंक बनने के लिए एलिजिबल है? इन एप्लीकेशंस को वेट करेगी ये जो नई एडवाइजरी कमेटी बनाई जा रही है आरबीआई की। वो ये देखेगी कि क्या ये जो नए फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है यूनिवर्सल बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक बन सकते हैं, क्या ये प्राइमा फेसी एलिजिबल है बनने के लिए। तो इसके रिस्पेक्ट में यहाँ पे ये न्यूज निकल के आ रही है। तो यूनिवर्सल बैंक क्या होते हैं इनको समझने की कोशिश करेंगे, स्मॉल फाइनेंशियल बैंक्स क्या होते हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे। और ये जो आरबीआई की यूनिवर्सल बैंक की लाइसेंसिंग गाइडलाइंस है कि भाई बैंकिंग का लाइसेंस आरबीआई कौन से बेसिस पे कुछ पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस को देगी, इसके बारे में भी यहाँ पे बात की जाएगी। हल्की फुल्की इंफॉर्मेशन यहाँ पे मैं आपको दूंगा। अगर आप बात करो तो बैंकिंग लाइसेंस देने के ऊपर 2013-2014 के समय पे जब उस समय के रघुराम राजन जी आरबीआई के गवर्नर हुआ करते थे, काफी फोकस आया था। उस समय पे रघुराम राजन जी का बोलना था कि भाई नए बैंक्स बनाने चाहिए, बैंकिंग सेक्टर में डाइवर्सिफिकेशन होना चाहिए, कुछ सिंपल बैंक्स मतलब कुछ ही बैंक रहें और वो पूरे के पूरे बैंकिंग सेक्टर को डोमिनेट करें, ये सही नहीं है। सितंबर 2013 में दो बैंकों को लाइसेंस दिया गया था। फाइनली ये बैंक क्रिएट हुए थे 2014 में। ये दो बैंक थे, आईडीएफसी बैंक और बंधन बैंक। अब ये तो थे full banks, full fledged banks. 2015 सितंबर में 10 और बैंक को स्मॉल फाइनेंस बैंक का दर्जा दिया गया था। अब बैंक होना और स्मॉल फाइनेंस बैंक होना, इनमें क्या फर्क है ये भी अभी आपको बताता हूं। फाइनली आप देखोगे कि अगस्त 2016 में बात की गई on tap universal bank licence के बारे में। अब आप बोलोगे यार ये on tap universal bank licences क्या होता है? On tap universal bank licence का मतलब यह है कि बैंक लाइसेंसेस की कोई एक प्रॉपर विंडो नहीं सेट की जाएगी आरबीआई की कि भाई इतने समय में हम आपका बैंकिंग लाइसेंस अप्रूव करेंगे। कभी भी कोई एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन अपने आप को अगर बैंक में कन्वर्ट करना चाहता है तो वो आरबीआई के पास जाके एप्लीकेशन डाल सकता है। वैसे क्या होता है कि समय समय पे सरकार आरबीआई को बोलती है कि हाँ भाई अब आप तीन चार नए बैंकिंग लाइसेंस इशू कर सकते हो। अब ऐसा नहीं होगा, आप कोई भी प्राइवेट फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन आरबीआई के पास सीधे जाके एप्लीकेशन डाल सकता है कि भाई मैं ये बैंक खोलना चाहता हूं। नवंबर 2016 में एक और प्रपोजल आया था आरबीआई कमेटी का कि भाई इंडियन कॉर्पोरेट हाउसेस को भी आप बैंकिंग में घुसने दो। जो बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस है ना आपके रिलायंस के, अडानी के, इनको आप परमिशन दो कि अपना खुद का बैंक सेटल कर लें। हालांकि बहुत क्रिटिसाइज किया गया इस पर्टिकुलर प्रोविजन को, बहुत सारे लोगों ने बोला कि नहीं भाई ये प्रोविजन सही नहीं है, कहीं ना कहीं ये बड़े जो बैंक्स हैं वो अपने बिजनेस पे ज्यादा ध्यान देंगे और बाकी इकोनॉमी पे ज्यादा ध्यान नहीं देंगे, बैंकों का न्यूट्रल रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो अभी के लिए जो बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउसेज हैं ये बैंक खोल के नहीं बैठे। सबसे पहले समझते हैं यूनिवर्सल बैंक होता क्या है। यूनिवर्सल बैंक एक ऐसा बैंक होता है जो three main services of banking को वन रूफ के अंदर जोड़ देता है। होलसेल बैंकिंग भी करता है ये, रिटेल बैंकिंग भी करता है, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग भी करता है। अभी आपको समझना पड़ेगा कि wholesale banking, retail banking, investment banking क्या होती है। थोड़ी देर में इसके ऊपर आते हैं, मैं तीनों प्रकार की बैंकिंग आपको समझाऊंगा, ठीक है भाई।
जो यूनिवर्सल बैंक्स होते हैं, जो तीनों प्रकार की सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं, ये एक ऑल इनकम्पासिंग सर्विस प्रोवाइड होती है। और अगर आप बात करो तो दुनिया भर में जो टॉप के बैंक्स है, जो सबसे बड़े बैंक्स है, वो यूनिवर्सल बैंक्स भी हैं। For example BNP Paribas, Deutsche Bank, Morgan Stanley, JP Morgan Chase, Citigroup, Bank of America, UBS, Credit Suisse, HSBC, Barclays. ये क्या है? ये यूनिवर्सल बैंक है। दुनिया के 20 सबसे बड़े बैंक यूनिवर्सल बैंक है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट भी करते हैं, रिटेल भी करते हैं, होलसेल भी करते हैं। अब मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो तीन तरीके का काम करते हैं, ये करना इतना आसान नहीं है। इन्वेस्टमेंट, रिटेल, होलसेल बैंकिंग को इकट्ठे करना it's a very difficult job. और कहीं ना कहीं ये जो यूनिवर्सल बैंकिंग वाले जो बैंक होते हैं, ये इंश्योरेंस में भी इन्वॉल्व होते हैं। मैं आपको बता दूं, इंडिया में भी अभी भी पूरी तरीके से फुल फ्लेज्ड यूनिवर्सल बैंक उठ के नहीं आए हैं। जैसे जेपी मॉर्गन चेस है, जैसे मॉर्गन स्टैनले है, जैसे क्रेडिट सुइस है आपका यूएस और यूरोपियन मार्केट में, इस तरीके के बैंक्स इंडियन मार्केट में एग्जिस्ट नहीं करते हैं। वो अलग बात है कि क्रेडिट सुइस ने, जेपी मॉर्गन ने अपनी ब्रांचेस को इंडिया को कर रखा है, लेकिन चाहे आप इंडिया के बैंकिंग की बात करो, चाहे एसबीआई की बात करो, आईसीआईसीआई की बात करो, एचडीएफसी की बात करो, पीएनबी की बात करो, अभी भी कोई फुल फ्लेज्ड यूनिवर्सल बैंक नहीं बना है। रिटेल बैंकिंग सब प्रोवाइड करते हैं, कोई होलसेल बैंक प्रोवाइड करता है। जैसे कि एसबीआई ने रिसेंटली इन्वेस्टमेंट बैंकिंग प्रोवाइड करनी शुरू की है, बट होलसेल बैंकिंग में एसबीआई बहुत लिमिटेड है। तो आप कह सकते हो कि हाँ भाई, कुछ लिमिटेड टर्म्स तक एसबीआई एक यूनिवर्सल बैंक है, बट कंप्लीटली यूनिवर्सल बैंक नहीं है, क्योंकि जो मेन काम एसबीआई का है वो क्या है, वो है रिटेल बैंकिंग का। थोड़ा बहुत वो इन्वेस्टमेंट सर्विसेज में एंट्री मार रहे हैं, बट अभी वो उस लेवल पे नहीं पहुंचे जिस लेवल पे जेपी मॉर्गन, क्रेडिट सुइस वगैरह पहुंच गए। मतलब यूनिवर्सल बैंकिंग का कंसेप्ट उतना इवॉल्व नहीं हुआ इंडिया में। अभी भी जो उसका यूजेज है, जो उसका डिप्लॉयमेंट है ऑन ग्राउंड लेवल, खासकर मैं इंडियन बैंक से बात कर रहा हूं, वो बहुत लिमिटेड है। फिर स्मॉल फाइनेंशियल बैंक की बात कर लेते हैं। स्मॉल फाइनेंशियल बैंक क्या होता है? ये एक ऐसा प्राइवेट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसका काम है फर्दर करना फाइनेंशियल इंक्लूजन को। देखिए, जो बेसिक बैंकिंग एक्टिविटीज होती हैं, जैसे डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करना, कुछ हद तक लेंडिंग करना, उधार देना, किसको? अनसर्व्ड एंड अनडिजर्व्ड सेक्शंस को। देखिए, जो छोटी छोटी बिजनेस यूनिट्स होती हैं, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स होते हैं, माइक्रो और स्मॉल इंडस्ट्रीज होती हैं, अनऑर्गेनाइज सेक्टर की एंटिटीज होती हैं, इनको जो बड़े बैंक्स है, एसबीआई, पीएनबी टाइप के बैंकों से पैसा मिलने में प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये बोला गया कि भाई जो बड़े लेवल पे बैंक काम कर रहे हैं, शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स, वो उस लेवल पे सर्विसेज नहीं प्रोवाइड कर पाते हैं छोटी छोटी बिजनेस यूनिट्स को, छोटे छोटे फार्मर्स को, एमएसएमईज को। तो इनके लिए एक अलग बैंकिंग कैटेगरी बना देते हैं और वो अलग बैंकिंग कैटेगरी बनाई गई स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो स्मॉल फाइनेंशियल बैंक बनाए इसलिए गए हैं कि MSME sector, small business unit, micro small industries, छोटे मोटे फार्मर्स, अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स, इनको बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड की जा सके। याद रखिएगा, small finance bank regional rural banks और लोकल एरिया बैंक से अलग होते हैं। अगर आप रीजनल रूरल बैंक्स और लोकल एरिया बैंक्स की बात करो तो इनका एक सेट एरिया ऑफ ऑपरेशन होता है, ये केवल रूरल इलाकों में ऑपरेट करते हैं और ज्यादातर रीजनल रूरल बैंक्स कुछ स्टेट्स में ही काम कर पाते हैं। Pan India regional rural banks बहुत कम है। लेकिन स्मॉल फाइनेंशियल बैंक का एरिया ऑफ ऑपरेशन लिमिटेड नहीं है, वो अर्बन इलाकों में भी ऑपरेट कर सकता है, वो रूरल इलाकों में भी ऑपरेट कर सकता है।
ये जो स्मॉल फाइनेंस बैंक का आइडिया था, कंसेप्ट था, ये कब आया था? तो 2009 में एक रिपोर्ट आई थी, किस कमेटी की? 100 स्मॉल स्टेप्स कमेटी, रिपोर्ट का टाइटल था, कमेटी थी on financial sector reforms, head कौन कर रहा था? तो डॉक्टर रघुराम राजन साहब। क्या बोला गया कि resident individuals professionals with 10 years of experience in banking and finance and companies and societies owned and controlled by the residents will be eligible to set up small finance bank. यानी वो इंडिविजुअल्स, वो प्रोफेशनल्स इंडिया में जिनको 10 साल का एक्सपीरियंस है बैंकिंग और फाइनेंस में, ठीक है भाई, ये लोग स्मॉल फाइनेंस बैंक्स को सेटअप कर सकते हैं। या फिर वो कंपनीज और वो सोसाइटीज जो कि रेजिडेंट्स कंट्रोल करते हैं, ये भी स्मॉल फाइनेंस बैंक को सेटअप कर सकते हैं, बशर्ते उन्होंने 10 साल कम से कम उस फील्ड में काम किया हो। स्मॉल फाइनेंस बैंक को स्टैब्लिश करने की कंडीशन क्या है कि भाई मिनिमम कैपिटल इसका होना चाहिए 100 करोड़ रुपए का। मिनिमम कैपिटल 100 करोड़ रुपए का होना चाहिए, जिसमें इनिशियल कंट्रीब्यूशन प्रमोटर्स की तरफ से 40% आए। मतलब 100 करोड़ का इसका पोर्टफोलियो हो, 40 करोड़ जो प्रमोटर्स इस बैंक को शुरू कर रहे हैं वो लोग इसमें कंट्रीब्यूट करें। तो अगर 200 करोड़ कंट्रीब्यूट हो रहा है तो 80 करोड़ एक्सपेक्ट किया जाएगा कि जो प्रमोटर्स हैं, जो उस बैंक को खोल रहे हैं, वो कंट्रीब्यूट करेंगे। और आने वाले 12 सालों में जो प्रमोटर्स का कंट्रीब्यूशन है वो 226% आना चाहिए। यानी आने वाला कह लीजिए 12 सालों में उस बैंक की मर्थ मान लीजिए 500 करोड़ हो जाती है, तो उन 500 करोड़ में मैक्सिमम 26% यानी 130 करोड़ तक की ओनरशिप रख सकते हैं कौन, जो इसके प्रमोटर्स हैं। फिर अगर आप बात करो स्मॉल फाइनेंशियल बैंक्स में, तो foreign investment small financial banks में अलाउ की गई है। जैसे कि प्राइवेट सेक्टर कॉमर्शियल बैंक है ना, जिनके पास फुल बैंकिंग लाइसेंस होता है, वहां पे भी फॉरेन बैंक्स आ सकते हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ सकती है। तो आज की डेट में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में लिमिटेड तरीके से Royal Bank of Scotland invest करके उसके शेयर खरीद सकती है। उसी प्रकार से स्मॉल फाइनेंशियल बैंक्स में भी फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ सकती है। एक बार अगर स्मॉल फाइनेंशियल बैंक की जो नेटवर्थ है वो 500 करोड़ रुपए पहुंच गई तो उसको स्टॉक एक्सचेंज पे अपने आप को लिस्ट करना ही होगा। 500 करोड़ पहुंचने के 3 साल के अंदर एक डेडलाइन रखी गई है कि उस पर्टिकुलर स्मॉल फाइनेंशियल बैंक को अपने आप को स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट करना ही करना है। ठीक है भाई, याद रखिएगा जो स्मॉल फाइनेंशियल बैंक्स होती हैं फुल फ्लेज्ड बैंक्स होती हैं, ये पेमेंट बैंक्स नहीं होती। पेमेंट बैंक्स लिमिटेड बैंक होती हैं। अगर आप स्मॉल फाइनेंशियल बैंक और पेमेंट बैंक्स का फर्क देखो तो पेमेंट बैंक्स में बहुत लिमिटेशन लगाई गई, जैसे 1 लाख से ज्यादा का आप डिपॉजिट नहीं रख सकते, क्रेडिट कार्ड ये देंगे नहीं। पेमेंट बैंक के ऊपर बहुत सारी कंडीशंस, टर्म्स एंड कंडीशंस लगाई जाती हैं। स्मॉल फाइनेंस बैंक लिटरली बैंकों की तरह ही काम करते हैं। तो चूंकि स्मॉल फाइनेंस बैंक पूरी तरीके से बैंकों की तरह ही काम करते हैं, इसलिए आरबीआई के सारे नॉर्म्स और रेगुलेशंस इसके ऊपर अप्लाई करते हैं। यानी स्मॉल फाइनेंशियल बैंक को कैश रिजर्व रेशियो भी मेंटेन करना है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो भी मेंटेन करना है, ये सारे नॉर्म्स कहीं ना कहीं स्मॉल फाइनेंशियल बैंक मानेंगे।
फिर अब देखते हैं यूनिवर्सल बैंक की सर्विसेज क्या क्या होती है। मैं आपको बता दूं, यूनिवर्सल बैंक में ज्यादा कंफ्यूज मत होइए। जो नॉर्मल बैंकिंग लाइसेंस दिए जाते हैं, जो कि आरबीआई जैसे जो कि एसबीआई के पास है, पीएनबी के पास है, बैंक ऑफ बड़ौदा के पास है, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई, इन सब तरीके के बैंकों के पास जो बैंकिंग लाइसेंस है उसको आप यूनिवर्सल बैंकिंग लाइसेंस कर सकते हो। मतलब इस प्रकार के बैंक तीनों चीजें कर सकते हैं, retail banking, wholesale banking, investment banking. हाँ, एक फॉर्मल अप्रूवल हो सकता है आरबीआई की तरफ से चाहिए हो, बट आरबीआई की तरफ से अप्रूवल मिल जाता है। सवाल ये उठता है कि रिटेल बैंकिंग, होलसेल बैंकिंग और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, ये तीन बहुत अलग-अलग प्रकार की बैंकिंग है। हम लोग जिस बैंकिंग को देखते हैं वो रिटेल बैंकिंग है। तो आप कहीं ना कहीं बैंकों में गए, आपने सेविंग अकाउंट खुलवाया, करंट अकाउंट खुलवाया, आपने लोन लिया, ठीक है ना, आपने इंटरनेट बैंकिंग का अकाउंट खुलवाया, आपने क्रेडिट डेबिट कार्ड लिए, फॉरेक्स कार्ड लिया, ट्रेवलर्स चेक लिया, आपने फिक्स डिपॉजिट बनवाई, ये सब किसके पार्ट हैं? ये सब रिटेल बैंकिंग के पार्ट हैं। तो पब्लिक हो गया, छोटे मोटे बिजनेस हो गए, इनको रिटेल बैंकिंग सुविधा बैंक प्रोवाइड करती है। Most common form of banking. एक होती है wholesale banking. Wholesale banking normal कर पब्लिक तक नहीं पहुंचती। होलसेल बैंकिंग में जो कस्टमर्स होते हैं बैंकों के, वो बहुत मैसिव अमाउंट में डील करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल एप्पल कंपनी है आपकी यूएसए में। अभी एप्पल कंपनी के जो एम्प्लॉयज हैं उनका एक पेंशन फंड होगा, तो एप्पल कंपनी अपने एम्प्लॉयज की सैलरी से थोड़ा बहुत पैसा काट के पेंशन फंड में डालती होगी। अभी जो पेंशन फंड का पैसा है एप्पल कंपनी का, ये बहुत बड़ा होगा। इस पैसे को मैनेज करने के लिए एक बैंक चाहिए। तो जब वो मैनेजमेंट एक बैंक करेगा, उस मैनेजमेंट को बोला जाएगा होलसेल बैंकिंग। होलसेल बैंकिंग में जो कस्टमर्स होते हैं वो बड़े-बड़े पेंशन फंड्स होते हैं, जायंट कंपनीज होती हैं, गवर्नमेंट्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, इस प्रकार के जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो इन्वॉल्व होते हैं। पॉइंट समझ रहे हो आप? मतलब यहाँ पे कोई इंडिविजुअल इन्वॉल्व नहीं है। होलसेल बैंकिंग में बहुत huge sums of money involve है। तो किसी बड़ी कंपनी का पूरा का पूरा पेंशन फंड हो गया, किसी गवर्नमेंट का सोवरेन पेंशन फंड हो गया। ओके, कल की डेट में हमारी भारत सरकार एनपीएस को यानी न्यू पेंशन स्कीम के अंदर जो लोगों का पैसा आया है इसको मैनेज करने के लिए किसी बैंक को अपॉइंट कर दे, तो वो जो बैंक होगा वो होलसेल बैंकिंग की सर्विस प्रोवाइड हो रहा होगा। समझ गए बात को? फिर बात करते हैं इन्वेस्टमेंट बैंकिंग। इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में रिटेल बैंकिंग वाला काम नहीं होता। इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में अलग ही प्रकार के काम होते हैं, जैसे एसेट मैनेजमेंट, जैसे mergers and acquisition. Mergers and acquisition तो कल की डेट में मान लो सरकार का दिमाग घूम गया और सरकार ने बोला कि बैंक ऑफ बड़ौदा को हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मर्ज कर देंगे, बिल्कुल कर सकती है सरकार। आज की डेट में प्राइवेटाइजेशन और मर्जर्स को बड़े तेजी में लेकर चल रही है। तो अभी बैंक ऑफ बड़ौदा को अगर एसबीआई के साथ आपको मर्ज करना है तो ये आसान प्रोसेस नहीं है। आपको उनके सिस्टम्स को मर्ज करना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि मर्जिंग के बाद इनकी मार्केट प्रॉफिटेबिलिटी क्या होगी, आपको ये देखना पड़ेगा कि बैंक ऑफ बड़ौदा की बैलेंस शीट में क्या हिसाब चल रहा है, एसबीआई की बैलेंस शीट में क्या हिसाब चल रहा है, क्या इन दोनों को एसिमिलेट किया जा सकता है। तो मर्जर एंड एक्विजिशन एक बहुत स्पेसिफिक, बहुत आप कह सकते हैं स्पेसिफिक एक सेट ऑफ वर्क है जिसको कुछ स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशंस करते हैं और इन स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन को इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, इन्वेस्टमेंट बैंक बोला जाता है। आप आईआईएम अहमदाबाद से करने के बाद न्यूयॉर्क में इन्वेस्टमेंट बैंक में काम करिए, अब तो बेंगलोर में भी और मुंबई में भी ऑफिस खुल गए हैं, तो आप यही प्रकार के काम करोगे। आप किसी एम एंड ए पे काम कर रहे होगे, बारह बारह चौदह चौदह सोलह सोलह घंटे काम करते हैं। एक दो दोस्त है मेरे इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में। तो ये हो गई आपकी इन्वेस्टमेंट। उसी प्रकार से एक चीज होती है एसेट मैनेजमेंट। तो भाई बड़े बड़े फर्म्स में जो बड़े बड़े कंपनियों का पैसा आपके पास पड़ा होता है उस कंपनी के पास, या किसी बड़े इंडिविजुअल, बड़े हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल, तो कोई एक पर्टिकुलर पर्सन है इसका फालतू पैसा यूएसए में, वो अब बैंक में गया, उसने जाके बोला भाई मेरे पास पांच बिलियन डॉलर है, इसको मार्केट में इन्वेस्ट करो, मुझे प्रॉफिट दो। तो क्या हो गया, ये ये हो गया एसेट मैनेजमेंट। फिर सिक्योरिटीज की ट्रेडिंग, कैपिटल को रेस करना, मर्जर्स एंड एक्विजिशंस करना, एसेट मैनेजमेंट करना, ये सब इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में आता है। ठीक है भाई, तो अब आप समझ सकते हो कि इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, फिर आपका होलसेल बैंकिंग। आप बोलोगे कि सर इन्वेस्टमेंट बैंकिंग कुछ कुछ हद तक होलसेल बैंकिंग जैसा लग रहा है। नहीं, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग और होलसेल बैंकिंग में बहुत फर्क है। होलसेल बैंकिंग में एक बहुत बड़ा पैसे के अमाउंट को आप डील कर रहे हो। इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में जरूरी नहीं कि आप पैसे के अमाउंट में डील कर रहे हो, एसेट मैनेजमेंट कर रहे हो, but asset management wholesale banking जितना पैसा उसमें इन्वॉल्व नहीं होता है। तो किसी एक इंडिविजुअल का चार से पांच बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट बैंकिंग के अंदर एसेट मैनेजमेंट में आ जाएगा, लेकिन चार से पांच बिलियन डॉलर की बैंकिंग होलसेल बैंकिंग में नहीं होगी। होलसेल बैंकिंग में अमाउंट्स बहुत बड़े होते हैं। समझ रहे हैं पॉइंट को? तो, तो ये कुछ स्पेसिफिक डिफरेंसेस हैं। अब बात करते हैं फाइनली आरबीआई की यूनिवर्सल बैंक लाइसेंसेस गाइडलाइंस के बारे में। आरबीआई ने रिसेंटली मंडे को बोला कि हम ऑन टैप लाइसेंसिंग को इंट्रोड्यूस करेंगे प्राइवेट सेक्टर में। ऑन टैप लाइसेंसिंग क्या है कि भाई पहले आरबीआई बोलता था कि हाँ भाई हम बैंकिंग लाइसेंसेस बांट रहे हैं, आ जाओ, आरबीआई को सरकार बोलती थी। अब आरबीआई बोलता है कि अगर आपको बैंकिंग लाइसेंस चाहिए तो आप किसी भी समय आके अपनी एप्लीकेशन हमारे पास फाइल कर सकते हो, अगर हमको सही लगी तो हम आपको बैंक लाइसेंस दे देंगे। मतलब बैंक लाइसेंस को ग्रांट करने की जो फैसिलिटी है पूरे साल खुली हुई है। ठीक है, तो आरबीआई स्टेटेड ये जो लाइसेंसिंग विंडो है it will be open on tap, ये खुली हुई है, आप कभी भी आके अपनी एप्लीकेशन जमा कर सकते हैं, सही लगा तो आपको बैंकिंग लाइसेंस दिया जाएगा। लेकिन अगर आपको बैंकिंग लाइसेंस खोलना है तो उसकी कुछ कंडीशन है। पहली कंडीशन, वो इंडिविजुअल्स और वो प्रोफेशनल्स जो इंडिया में रेजिडेंट है और कम से कम 10 साल बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर में सीनियर लेवल पे काम कर चुके, उनकी एलिजिबिलिटी है बैंक खोलने की। दूसरा, इस बैंक का जो initial minimum paid up voting equity capital होगा ये 5 बिलियन होना चाहिए। 5 बिलियन रुपीस मतलब 500 करोड़ रुपए होना चाहिए। और इस बैंक की मिनिमम नेटवर्थ हमेशा कम से कम 5 बिलियन डॉलर्स होनी चाहिए।
अभी यहाँ पे ये जो शब्द है पेड अप इक्विटी कैपिटल, ये क्या होता है उसके बारे में भी मैं बात करूंगा। फिर requirement of non operative financial holding company, non operative financial holding company क्या होती है ये भी अभी बताता हूं। तो ये जो non operative financial holding company की रिक्वायरमेंट होती थी बैंक लाइसेंस लेने के लिए, ये रिक्वायरमेंट मैंडेटरी नहीं है अगर बैंक खोलने वाला एक इंडिविजुअल प्रमोटर है या स्टैंड अलोन प्रमोटर है या छोटी मोटी एंटिटी है जिसका किसी भी और फाइनेंशियल एंटिटी के साथ कोई लेना देना नहीं है। समझाता हूं कैसे। ये NOFHC और ये paid up voting equity capital क्या है, यहां देखिए paid up voting equity capital ये क्या है? It is an amount of money for which shares of the company were issued to the shareholders and payment was made by the shareholders. क्या होता है, आपने इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग के बारे में सुना होगा। इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में प्राइमरी मार्केट में जो कंपनीज आती हैं वो अपने शेयर्स को इंट्रोड्यूस करती हैं, लोग उन शेयर्स को खरीदते हैं। इसको बोला था पेड अप कैपिटल। मतलब आपने कंपनी के शेयर्स को मार्केट में उतारा और लोगों ने उन शेयर्स को खरीदा, इसको बोला जाता है paid up voting equity capital, या फिर आप कह लीजिए paid up equity capital. Voting तो वाला एलिमेंट तो ये आ गया कि भाई किसी प्रमोटर के पास दस परसेंट है, किसी के पास आठ परसेंट है, किसी के पास पंद्रह परसेंट है, तो किसी इंपॉर्टेंट डिसीजन पे डिसाइड करना है तो भाई वोटिंग हो गई। तो अगर पचास परसेंट से ज्यादा शेयर होल्डर्स ने बोल दिया कि ये डिसीजन इंप्लीमेंट करो तो डिसीजन इंप्लीमेंट हो जाएगा। तो पेडिंग वोटिंग कैपिटल में कुछ नहीं है, एक कंपनी के शेयर्स को आपने मार्केट में इंट्रोड्यूस किया आईपीओ में और उससे आपको कुछ पैसे मिल गए। तो मान लो किसी एक बैंक ने अपने सौ करोड़ रुपए के शेयर्स इशू किए और मैं बहुत अमीर आदमी हूं, मैंने तीस करोड़ रुपए इन्वेस्ट करके शेयर्स खरीद लिए, तो तीस परसेंट मेरे पास उसका इक्विटी कैपिटल आ गया, पेड अप इक्विटी कैपिटल। समझ गए, ये सिंपल भाषा। Next, non operative financial holding company. देखिए non operating financial holding company एक ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो प्रमोटर या प्रमोटर ग्रुप सेटअप कर सकते हैं। ये एक ऐसी कंपनी है जिस कंपनी के थ्रू आप एक बैंक को स्टैब्लिश कर सकते हो। मतलब सिंपल बात है कि आपने सीधे बैंक का लाइसेंस नहीं किया, आपने पहले एक फाइनेंशियल होल्डिंग कंपनी बनाई, उस फाइनेंशियल होल्डिंग कंपनी को बना के आपने अपने फाइनेंशियल नॉर्म्स को सरकार के सामने प्रूव किया और अब सरकार को आसानी हो रही है आपको बैंकिंग लाइसेंस देने में। प्राइवेट सेक्टर में, पब्लिक सेक्टर में एनबीएफसीज ये सब होली ओन्ड एनओएफएचसी को स्टैब्लिश कर सकते हैं। पहले ये होता था कि एक non operative financial holding company बनाना जरूरी था अगर आपको बैंकिंग लाइसेंस चाहिए। इससे सरकार को और आरबीआई को यह एश्योरेंस मिलता था कि हाँ भाई आपकी क्रेडिबिलिटी, आप एक बैंक खोल सकते हो। लेकिन अब सरकार ने क्या बोला है कि एनओएफएचसी बनाना मैंडेटरी नहीं है। कब मैंडेटरी नहीं है? अगर आप इंडिविजुअल प्रमोटर हैं, अगर आप स्टैंड अलोन प्रमोटर हैं, अकेले प्रमोट कर रहे हैं, कोई बहुत बड़े बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप डील नहीं करते हैं, या कोई एक ऐसी छोटी एंटिटी है जिसकी किसी भी और फाइनेंशियल एंटिटी या ग्रुप एंटिटी के साथ कोई लेना देना नहीं है। मतलब यहां पे एनओएफएचसी का क्राइटेरिया देखने के बजाय आपकी ये बोल सकते हो कि ये क्रेडिबिलिटी देखी जा रही है। ठीक है, फिर क्या बोला जा रहा है, not less than 51% of the total paid up equity capital of the NOFHC shall be owned by the promoter, promoter group. अगर आप NOFHC non operative financial holding company के थ्रू एक बैंकिंग लाइसेंस ले रहे हो तो ऐसे केसेस में जो भी इस बैंक का प्रमोटर होगा उस प्रमोटर के पास इस non operative financial holding company में कम से कम इक्यावन percent paid up equity capital होना चाहिए। समझ गया आप बात को? और प्रमोटर और प्रमोटर ग्रुप के पास सिग्निफिकेंस इन्फ्लुएंस और कंट्रोल होना चाहिए NOFHC का, क्योंकि इस NOFHC के थ्रू ही आप बैंक खरीद रहे हो। अभी बैंक के आप प्रमोटर हो तो NOHFC में भी आपकी चलती होनी चाहिए, आपका मेजर इन्फ्लुएंस होना चाहिए, तो ही आपको बैंकिंग लाइसेंस मिलेगा। फिर एक बार बैंकिंग लाइसेंस दे दिया गया तो बैंक ने अपना ऑपरेशन शुरू कर दिया। ऑपरेशन शुरू करने के छह साल के अंदर अंदर बैंक को अपने आप को स्टॉक एक्सचेंज पे भी लिस्ट करना है। तो ये सब यहाँ पे कुछ बैंकिंग लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट्स दी गई हैं। फिर बैंक के ऊपर एक और रिक्वायरमेंट डाली जाती है कि 25% उसकी ब्रांचेस अनबैंक्ड रूरल सेक्टर में होनी चाहिए। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग टारगेट्स को वो पूरा करेगा, जो भी priority sector lending targets India में सरकार के द्वारा बैंकों को दिए जाते हैं। जो बोर्ड होगा बैंक में उसमें ज्यादातर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होंगे। और आरबीआई का जो अप्रूवल मिलेगा ना बैंकिंग लाइसेंस का, वो 18 महीने तक वैलिड है। अगर आपने 18 महीने के अंदर बैंक नहीं खोला तो आपका लाइसेंस ऑटोमेटिकली रद्द हो जाएगा, उसके बाद आप बैंक नहीं खोल पाओगे। तो ये कुछ यूनिवर्सल बैंक को लेकर लाइसेंसिंग गाइडलाइंस हैं। यहाँ पे हमने होलसेल बैंकिंग क्या होती है ये समझा, रिटेल बैंकिंग क्या होती है ये समझा, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग क्या होती है ये समझा, आरबीआई की यूनिवर्सल बैंक लाइसेंसिंग गाइडलाइंस क्या है ये समझा, स्मॉल फाइनेंस बैंक और बैंक्स के बीच के फर्क को समझा। सो आई होप आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट देखने को मिला हो। Thank you for watching friends. अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। Good bye.